नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। मध्यप्रदेश की राजनीति में हुई अचानक उथल पुथल से कई खुशी तो गई गम का माहौल बन गया है, जिसकी मुख्य वजह ज्योतिरादित्य सिंधिया का कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में शामिल होना है। हालांकि जो भी हो, लेकिन इसकी वजह से मध्यप्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे देश की राजनीति की परिभाषा ही बदल गई है, जिसको लेकर अलग अलग विद्वान अपनी अलग अलग प्रतिक्रिया दे रहे हैं। मध्यप्रदेश की राजनीति में आए भूचाल को लेकर स्टेट हेड अमर वर्मा ने धार के वरिष्ठ पत्रकारों से बातचीत की। आइए अब आपको दिखाते हैं मध्यप्रदेश के स्टेट हेड अमर वर्मा की वरिष्ठ पत्रकारों से खास बातचीत। देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
दोस्तों, मैं हूं आपके साथ अमर वर्मा। आज हम खास बातचीत के लिए धार के मतलब विशेष पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार के साथ हम चर्चा करेंगे कि मध्यप्रदेश की राजनीति में अचानक भूचाल आया। भूचाल भी तब आया जब कांग्रेस के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस से इस्तीफा देकर भाजपा में शामिल हो गए। आखिर उनकी वजह क्या रही, क्या हुआ? लेकिन जैसे उन्होंने इस्तीफा देकर भाजपा में शामिल हुए, उनके साथ उनके समर्थक 22 विधायक को ने भी इस्तीफा की पेशकश कर डाली। ऐसे में जब अल्पमत और सरकार को खड़ा मतलब संकट में लाके खड़ा कर दिया, ऐसे में भाजपा खुशी मनाने लगी और <clears throat> उन्होंने भी सोचा कि हमारी सरकार बन सकती, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की सरकार अल्पमत में आ गई है। अब कांग्रेस भी अपना अति आत्मविश्वास जताने लगी और इस डर से भाजपा ने अपने विधायकों को बाहर भेज दिया, तो वहीं कांग्रेस ने भी अपने विधायकों को प्रदेश से बाहर भेज दिया। अब ऐसे में कल साबित होगा, फ्लोर टेस्ट होने वाला है, जिसमें किसकी सरकार बनती है, किसकी सरकार गिरती है, इसके लिए हम चर्चा करेंगे। धार के वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ मौजूद है छोटू शास्त्री जी, ये आज तक से हैं, इनसे हम बात करेंगे। साथ ही हम परिचय करा दूं कि हमारे साथ चुन्नू वाजपेयी जी है, ये नव भारत के विशेष ब्यूरो है धार जिला, और हमारे साथ धार न्यूज संपादक दिनेश सोनवानिया जी है, इनसे भी हम चर्चा करेंगे। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया की जाने की वास्तविक स्थिति और वास्तविकता क्या रही कि आखिर वो कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए, और फ्लोर टेस्ट में किसकी सरकार बनेगी और किसकी सरकार गिरेगी, क्या भाजपा अपनी सरकार बना पाएगी, क्या कमलनाथ अपनी सरकार को बचा पाएगा, ये बड़े मुद्दे हैं। इसके लिए हम सबसे पहले चले गए हमारे छोटू शास्त्री जी से बात करते हैं। शास्त्री जी नमस्कार।
नमस्कार।
शास्त्री जी, क्या लगता है फ्लोर टेस्ट होने वाला है, किसकी सरकार, कमलनाथ अपनी सरकार बचा पाएंगे?
देखिए, मध्यप्रदेश में राजनीतिक अनिश्चितता का वातावरण बन चुका है। पिछले एक सप्ताह से हम देख रहे हैं कि कांग्रेस और भाजपा दोनों पार्टियां अपने विधायकों को कब्जे में करके यहाँ वहाँ कबूतरबाजी करने में लगी है। अंततः कल राज्यपाल महोदय ने फ्लोर टेस्ट का निर्देश दे दिया है। दोनों राजनीतिक दलों के लिए विषम परिस्थितियां हैं, क्योंकि फ्लोर टेस्ट जीतना दोनों के लिए आसान नहीं है और दोनों के लिए मुश्किल भी नहीं है। लेकिन हमें इंतजार करना होगा कल 11 11:30 बजे तक का कि फ्लोर टेस्ट में कौन पास होता है, कौन फेल होता है। किंतु यह सत्य है कि मध्यप्रदेश में आने वाले 6 महीनों तक राजनीतिक अस्थिरता का वातावरण बना रहेगा।
शास्त्री जी, मेरा सवाल है कि अभी भाजपा के पास 107 विधायक है, कांग्रेस के पास 92 है और निर्दलीय और बसपा और सपा के कुल मिलाकर 99 है। ऐसे में आपको क्या लगता है, क्या भाजपा के विधायक टूट सकते हैं या फिर कांग्रेस के विधायक टूट सकते हैं?
देखिए, राजनीति में जुड़ना भी उतना आसान है और टूटना तो बहुत ही आसान है। विधायक स्वाभाविक है टूट सकते हैं, लेकिन तभी टूटेंगे जब उन विधायकों को लगेगा कि उनका भविष्य सुनहरा है या सुरक्षित है। दोनों पार्टियां प्रयास कर रही है। कांग्रेस चाहती है कि भाजपा के विधायक टूटे और भाजपा वाले चाहते हैं कांग्रेस के विधायक टूटे। इसी उहापोह की स्थिति में दोनों राजनीतिक दल हैं। अभी हमें मालूम हुआ है कि भारतीय जनता पार्टी के कुछ बड़े नेता अटॉर्नी जनरल के घर भी गए हैं और गहन चिंतन मनन चल रहा है, कानूनी दावपेच भी चल रहे हैं, संवैधानिक पहलुओं पर चर्चा हो रही है और उन पर विचार हो रहा है कि कैसे भी हो सरकार बनाई जाए। दोनों राजनीतिक दल सरकार बनाने के लिए बड़े उत्साहित नजर आ रहे हैं, लेकिन यह सत्य है कि कल तक हमें वेट करना होगा।
तो अगला सवाल मैं लूँगा चुन्नू वाजपेयी जी से। चुन्नू वाजपेयी जी नव भारत के लिए बहुत अच्छा लिखते हैं। वाजपेयी जी, मेरा सवाल है कि सिंधिया जी का कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जाने का क्या कारण रहा होगा?
जिस प्रकार से सिंधिया जी ने मीडिया में बताया चर्चा के दौरान कि कहीं ना कहीं उन्हें अपमानित किया जा रहा था या जो वो उनकी अपेक्षाएं थी पार्टी से चुनाव के बाद वो पूरी नहीं हो पा रही थी, तो उसके लिए उन्होंने कई बार प्रयास भी करे, वरिष्ठ नेताओं से मिले भी, चर्चा भी करी, लेकिन वरिष्ठ नेताओं ने उनको तवज्जो नहीं दी, उनको अनदेखी करी या हल्के में लिया कह सकते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप ज्योतिरादित्य सिंधिया को पार्टी को छोड़ना पड़ा।
तो मेरा सवाल है वाजपेयी जी कि जैसे सिंधिया जी अगर वो भाजपा में गए, इसकी बजाय वो एक नई पार्टी खड़ी कर सकते थे जिससे उनके जो कार्यकर्ता था उनको मान सम्मान से वो खड़े कर सकते थे। ऐसा क्यों मतलब उन्होंने नहीं किया?
निश्चित ही वो नई पार्टी बना सकते थे, लेकिन उन्होंने बड़ा विचार कर, सोच विचार कर यह निर्णय लिया और ये कोई ना जो भाजपा के वरिष्ठ नेता थे उनसे चर्चाएं हुई, उन्होंने आश्वासन दिया और उसी के चलते उन्होंने नई पार्टी बनाते हुए भाजपा को ज्वाइन किया है।
तो अगला सवाल लूँगा मैं राजेश जी से। राजेश जी, आप काफ़ी अच्छा प्रवक्ता भी है, अच्छा लिखते हैं। राजेश जी, जैसे कि सिंधिया जी उधर गए, भाजपा में शामिल हो गए, तब से प्रदेश में प्रदेश की राजनीति में उथल पुथल हो रहा है। कहा यह भी जा रहा है कि मिड इलेक्शन हो सकते हैं, तो क्या आपको लगता है मिड इलेक्शन होगा?
कल के फ्लोर टेस्ट पर हम लोगों को कल के फ्लोर टेस्ट के निर्णय को देखना होगा कि कल क्या होता है, क्योंकि राजनीति, जैसा छोटू शास्त्री जी ने बताया, मेरे वरिष्ठ साथी हैं, कि राजनीति अनिश्चितताओं का खेल है और मध्यप्रदेश में जिस तरह से राजनीतिक उठापटक चल रहा है, मैं एक बात जरूर कहूँगा कि बीजेपी का अभिमान जीते या कांग्रेस जीते, या कांग्रेस हारे या बीजेपी जीते कल की लड़ाई में, लेकिन मध्यप्रदेश जरूर हारा है। मध्यप्रदेश में जिस तरह से इकोनॉमिक जो सिस्टम है, मध्यप्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है वो लगातार दिनों दिन खराब होती जा रही है और मध्यप्रदेश कहीं ना कहीं मध्यप्रदेश में इस तरह इस समय एक राजनीतिक अनिश्चितता का वातावरण मध्यप्रदेश के विकास के लिए भी, मध्यप्रदेश की विकास की सेहत के लिए भी खराब है। तो सबसे पहले तो हम इस बिंदु पर अगर देखें तो मुझे ये लगता है कि ये जो हालिया घटनाक्रम है, जो सियासी घटनाक्रम है, वो मध्यप्रदेश की सेहत के लिए ठीक नहीं है। दूसरा, आपने मुझसे ये कहा था कि कल के बाद क्या मध्यावधि चुनाव की संभावना है, तो कल पर ही सब कुछ निर्भर करेगा कि कल अगर मान लीजिए फ्लोर टेस्ट में भाजपा मैंडेट हासिल कर लेती है तो उस स्थिति में
शर्मा जी, किस परिस्थिति में ये मिड इलेक्शन हो सकते हैं?
मिड इलेक्शन ये हो सकता है कि अगर कल आधे से ज़्यादा विधायक अगर इस्तीफा दे देते हैं तो निश्चित तौर पर जैसा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का हम सब लोगों ने अध्ययन किया है, उसके आधार पर यह निष्कर्ष निकल के आता है कि अगर आधे से अधिक विधायक किसी विधानसभा से इस्तीफा दे देते हैं तो या तो वहाँ पर राष्ट्रपति शासन 6 महीने के लिए लगा दिया जा सकता है, राज्यपाल नोटिफिकेशन जारी करता है केंद्र सरकार को कि राज्य में सरकार या राज्य की जो संवैधानिक व्यवस्था है वो विफल हो गई है, ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए। तो या तो एक सूरत हाल ये हो सकता है कल अगर कोई घटनाक्रम इस तरह से परिवर्तित होता है, और दूसरा ये भी हो सकता है कि मध्यावधि चुनाव के लिए सरकार जा सकती है।
तो मैं अगला सवाल लूँगा छोटू शास्त्री जी से। शास्त्री जी, ये फ्लोर टेस्ट क्या है और कैसे होता है?
देखिए, फ्लोर टेस्ट के कई प्रकार हैं, लेकिन महामहिम जी ने जो फ्लोर टेस्ट का जो स्वरूप तय किया है वो अभिभाषण के तत्काल बाद बटन दबा के मत विभाजन होगा, ये राज्यपाल महोदय ने आदेशित किया है और यही जो है स्वरूप कल 11 बजे अभिभाषण के तत्काल बाद मत विभाजन का स्वरूप हमको देखने को मिलेगा।
अगला सवाल मैं लूँगा सोनवानी जी आपसे। सोना जी, अगर कांग्रेस की सरकार गिरती है और भाजपा के पास जो कि पूर्ण बहुमत में देखा जा रहा आंकड़े हैं, तो किसको मुख्यमंत्री के पद बन सकते हैं, कौन बन सकते हैं?
देखिए, अभी जो राजनीति में जो घटनाक्रम जो है पूरे प्रदेश में चल रहा है, कुल मिलाकर देखा जाए तो पहले जो भारतीय जनता पार्टी के लिए जो ऊपर से कार्य किया जा रहा था वो कार्य जो है प्रदेश कार्य समिति देख रही थी, लेकिन अभी जो पूरा जो घटनाक्रम चल रहा है, जिस तरह से जो पूरे प्रदेश में हलचल मची हुई है, कहीं ना कहीं पूरा केंद्र सरकार का पूरा पूरा इंटरफेयर है, उनका इसमें हस्तक्षेप है। तो जो भी होगा केंद्र सरकार तय करेगी, जो भी होगा अमित शाह और नरेंद्र मोदी जी की जो टीम है उनके जो है मार्गदर्शन में जो पूरा जो भोपाल का घटनाक्रम चल रहा है, जो भोपाल में जो हलचल मची हुई है, ये नीचे लेवल पर नहीं है, ये ऊपरी लेवल पर चल रहा है। तो कहीं ना कहीं अगर इस प्रकार की जो स्थितियां बनती है, अगर मुख्यमंत्री का वापस से चयन होता है, भारतीय जनता पार्टी में कोई नया मुख्यमंत्री बनता, तो निश्चित तौर पर यहाँ शिवराज सिंह चौहान को मौका दिया जा सकता है। लेकिन जो पुराने घटनाक्रम को देखा गया है तो कहीं ना कहीं नए चेहरे को भी सामने लाया जा सकता है। तो ऐसा हो सकता है जैसे अभी सोशल मीडिया पर कैसे नाम चलाए जा रहे हैं, जैसे कैलाश विजयवर्गीय है, संघ से कुछ लोग जुड़े हुए हैं, उनके नाम आ रहे हैं। हालांकि जो भी तय होगा वो ऊपर से केंद्र सरकार के मद्देनजर ही जो भी होगा, क्योंकि आज की तारीख में जो ज्योतिरादित्य सिंधिया जो इनसे जुड़े हैं वो भी कहीं ना कहीं ऊपरी लेवल पर ही जुड़े हैं। कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी, अमित शाह से डायरेक्ट जो है बात करके वो जो उन्होंने इस्तीफा दिया और भारतीय जनता पार्टी में वो शामिल हुए। तो कहीं ना कहीं भारत सरकार का इसमें पूरा पूरा केंद्र सरकार का रोल है।
वाजपेयी जी, जब से कांग्रेस की सरकार गिरने की स्थिति में है, ऐसे में क्या माहौल लग रहा है आपको शहरों और गांवों में, आपकी धार का माहौल क्या लग रहा है?
वर्तमान परिस्थिति में अस्थिरता का माहौल है, लोगों को समझ नहीं आ रहा है कि क्या हो सकता है, लोग परेशान हैं। जैसा कि शर्मा जी ने बताया कि आर्थिक स्थिति पहले से खराब है और ऐसे में यदि चुनाव मध्य चुनाव होते हैं तो बहुत ज़्यादा स्थिति खराब हो जाएगी आर्थिक स्थिति। तो जनता कहीं ना कहीं परेशान है, जनता नहीं चाहती कि इस प्रकार का माहौल बने या सरकार गिरे या कुछ भी हो, जनता विकास चाहती है कुल मिलाकर। तो ये जनता के लिए तो शुभ संकेत नहीं है ये जो भी हो रहा है।
टेस्ट होने वाला है, इसकी सरकार कमलनाथ अपनी सरकार बचा पाएंगी?
देखिए,
कहीं ना कहीं उन्हें अपमानित किया जा रहा था या जो वो उनकी अपेक्षाएं थी पार्टी से चुनाव के बाद वो पूरी नहीं हो पा रही थी। तो
राजनीतिक उठापटक चल रहा है। मैं एक बात जरूर कहूंगा कि बीजेपी का अभी
देश में चल रहा है, कुल मिलाकर देखा जाए तो पहले जो भारतीय जनता पार्टी के लिए जो ऊपर से कार्य
खा के पार्टी कार्यकर्ता काम करते हैं और सरकारों को वोट दिलाते हैं।
और आज केंद्र में दारू पे नहीं, लेकिन
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.